नमस्कार दोस्तों, मैं हूँ संदीप कुशवाहा, Loktantra News में आपका स्वागत है। इस वक्त हमारे साथ है पूर्व कैबिनेट मंत्री अंतर सिंह आर्य जी। अंतर सिंह आर्य जी से कुछ जवाब तलब करेंगे, जानना चाहेंगे पंद्रह साल सत्ता में रहे हैं, इस बार विपक्ष की भूमिका निभाएँगे, किस प्रकार देखते हैं अंतर सिंह जी?
अभी हम मध्य प्रदेश के अंदर विपक्ष की भूमिका हम निभाएँगे। जहाँ तक Sendhwa विधानसभा क्षेत्र का मामला है, यहाँ पर हमारी सरकार के लोकप्रिय मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान की जो Sendhwa विधानसभा क्षेत्र की जो योजना जो स्वीकृत है, वो योजना वो चालू रहे। किसी भी दशा में बंद होने की स्थिति में हम इसका विरोध करेंगे और क्षेत्र की जनता की आवाज़ समय समय पर हम आवाज़ उठाते रहेंगे।
कांग्रेस ने कर्ज माफी की है, इसको किस प्रकार से लेते हैं?
देखिए, कांग्रेस ने मध्य प्रदेश की जनता के साथ धोखा किया है। उनका जो वचन पत्र था, उसमें ये वचन पत्र में लिखा था कि हर किसान का दो लाख रुपए कर्ज माफ होगा और आज कह रहे हैं कि भाई हम चालू कर्जे के चालू कर्जे को माफ़ नहीं करेंगे, जो डिफाल्टर जो लोग किसान हैं उन्हीं का कर्जा माफ़ होगा है। ये सरासर मध्य प्रदेश के किसानों के साथ धोखा है और ये आने वाले कुछ ही दिनों के अंदर इसका जो वचन पत्र है, इनका विरोध होना किसान प्रारंभ कर देंगे। और हम सोशल मीडिया पे देख रहे हैं कि कई जगहों से इसका विरोध होना चालू कर दिया है और आने वाले समय में विपक्ष की भूमिका निभाते हुए हम सड़कों पे आकर किसान की हम लड़ाई लड़ेंगे।
मंत्री जी से जानना चाहेंगे, चुनावी समीकरण में क्या चूक रही, किस चूक के कारण हार का सामना करना पड़ा?
ये हार का जो हम जो कारण जो समझते हैं, इसके अंदर सबसे पहला किसानों को प्रलोभन देने का इन्होंने प्रयास किया कि हम सभी बैंकों का कर्जा माफ़ करेंगे और इन्होंने एक पत्र छपाकर सभी किसानों को वो भरकर उन्होंने दिया, जिससे किसान व्यक्तिगत लाभ के लिए वो थोड़ा सा भ्रमित हो गए और उन्होंने कुछ लोगों ने कांग्रेस को मतदान किया, जिससे हमारे मालवा और निमाड़ में अधिकतर सीटों की जो नुकसान हुआ। दूसरा ये कि जो स्व सहायता समूह हैं, उनका भी उन्होंने कर्ज माफ़ी का ऐलान किया है। मैं समझता हूँ कि कोई बड़ा कारण नहीं है, कर्ज माफ़ी ही मुख्य कारण हार का रहा है।
ये थे हमारे साथ पूर्व कैबिनेट मिनिस्टर अंतर सिंह आर्य जी, जिन्होंने बेबाकी से अपने जवाब दिए। कहना है इनका कि विपक्ष में महत्वपूर्ण भूमिका निभाएँगे, दमदारी से विपक्ष में भूमिका निभाते हुए कांग्रेस के कर्ज माफी को किसानों के साथ छलावा बताया, वहीं हार के कारणों को कर्ज माफी एक बहुत बड़ा मुद्दा बताया।